करोना के बाद म्यूका और माइकोसिस फंगर इंफिक्शन के बहुत केसित नजर आ रहे हैं उसके बारे में बात्तित करते हैं तब यह ब्लैक फंगस का इंफिक्शन जो था जो नाक में आक में हो रहा था बहुत कम लोगों को दिखाई दिया अब यह सेकरड लहर में जो करोना हो रहा है लोगों को वो म्यूटेशन का मतलब उसका म्यूटेशन हो चुका है अलग क्रोना है करोना वाइरस है और यह करोना वाइरस में ज्यादा मीयूक और मैकry Sharpies की कैसे स्नजर आले है नばい, अर फंगल इंफेक्शन है, करोना ठीक होते होते ही, लोगों को यदि आखों मे लाल पना आना लाली आना, आखों से पानी आना, नाक में चांत लेने में तक्लीव और नाक में खुजली या नाग से पानी आना ऐसा कुछ होना सरदर्थ करना ऐसा कुछ उख रहे हैं में हरे हैं तूरंड कान ना-गल्य के डॉक्टे के इर बाद में शावियत हो सकता है अब देखो यह आख को यह दी म्यूकर माइकोसिस हुआ है और फंगल इंफेक्शन हुआ है तो यह एकदम अर्ली स्टेज में पकड़े गया तो उसके लिए दवाई है और वो दवाई से ठीक हो सकता है मगर लोग उसकी परवा करते नहीं है ठीक है तो आखे लाल हुए थोड़ा खुझली है थोड़ा सा तकलिव हो रही है ठीक है चलता है ऐसा समझके लोग बेपरवाई करते हैं और बाद में फिर डॉक्टर के तरफ आते हैं तुरंत करोना होने के बाद में ऐसी लक्षिन डिक हिस्सा एकड़क उसको भी वह एफेक करता है नाक में आखों में और ब्रेन को एफेक करता है तो इसके लिए तुरंत रिपोर्टिंग करना दॉक्टर को और तुरंत फंगल इंफेक्शन का इलाज करना वैसे ही डॉक्टर जब करोना की टीटमेंट कर रहे है उसी समय उसमे फंगल इंफेक्शन ना होई समझो खुदा ना खासता ऐसा होता है कि दो दवाई देने के बाद में भी फंगल इंफेक्शन हो रहा है तो उसका तुरंत इलाज करना होगा तैंक यू बेरे मच गूगल स्टोर से आप डॉक्टर करे कर ये नाम का एप डाउनलोड कर सकते है और ये एप में आप फ्री चैटिंग कर सकते हैं अलग-अलग ऑनलाइन कोरसे से वो डाउनलोड कर सकते हैं और बहुत जादा आपने खुद के लिए फायदा उठा सकते हैं थैंक यू हुआ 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 है